हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छा हूँ। तो आप सबको पहले ही पता होगा कि हमारा microbiology जो कि b Pharma third sem का एक सब्जेक्ट है उसकी सीरीज चल रही है और आज का जो ये लेक्चर है वो लेक्चर थर्ड है, यानी लेक्चर थर्ड है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे prokaryotic एंड eukaryotic सेल्स के बारे में, तथा इसमें हम देखेंगे कि ultrastructureofbacteria. Okay, अच्छे से डिटेल से हम लोग इसमें ये स्टडी करेंगे, ठीक है। तो firstly we will discuss about prokaryotic and eukaryotic cells. Okay, अब prokaryotic eukaryotic सेल्स कैसे हम लोगों के यहाँ पर मतलब क्लासीफाई होके आई, सबसे पहले उसका शुरू से क्लासिफिकेशन देखते हैं। तो आप सबको पता होगा कि सेल, सेल हम लोगों की स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ होती है, ठीक है, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ होती है सेल। सेल को ही फर्दर डिवाइड किया जाता है टू टाइप्स में, like cellular and sorry acellular and cellular. Okay, so acellular क्या होता है, they lack cellular composition. Okay, यानी इसमें क्या होता है, सेलुलर कंपोजिशन जो होती है लैक होती है, यानी होती बहुत मिनिमम में होती है या होती ही नहीं है, ठीक है। और जो सेलुलर होता है इसमें क्या होता है, सेलुलर कंपोजिशन होती है, यानी कि इसमें सेल्स के डेवलपमेंट होता है, ठीक है। अब इसमें हम देखते हैं कि जो सेलुलर कंपोजिशन है उसमें कुछ में कम होती है, कुछ में ज़्यादा होती है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है, bacteria, algae, fungi, plants and animals. Okay, और आपका जो ए सेलुलर है इसका जो एग्जाम्पल है वो वायरस है। ओके, सो अब देख लेते हैं कि जो सेलुलर है, ठीक है, सेलुलर का ही prokaryotic और eukaryotic क्या है, टाइप है, ठीक है, prokaryotic and eukaryotic. Okay, so अब इसको हम समझते हैं prokaryotic और eukaryotic को अच्छे से, ठीक है। सो सबसे पहले हम समझते हैं prokaryotic के बारे में। prokaryotic क्या होता है, it is a Greek word. Okay, ये एक ग्रीक वर्ड है, prokaryotic जो है वो ग्रीक वर्ड है, ठीक है। So the word prok means primitive या ओल्ड, ठीक है, जिसे हम लोग प्रिमेटिव बोलते हैं, प्रिमेटिव मीन्स पूर्वज, ठीक है। तो यानी ये जो हम लोग का prokaryotic शब्द है ये ग्रीक वर्ड है और ये हम लोग का किस शब्द से लिया गया है, प्रोक से, ठीक है, और इसका मीन्स होता है प्रिमेटिव, ठीक है। And the word euk means true and the word means cell nut, ठीक है। और जो युक यानी eukaryotic सेल है, इसका जो युक वर्ड लिया गया है वो वर्ड ये भी ग्रीक वर्ड है, ये किससे लिया गया है, युक शब्द से। इसका मीन्स होता है ट्रू, यानी prokaryotic क्या है, हम लोग का प्रिमेटिव है यानी पूर्वज है, यानी जो सेल है उसका डेवलपमेंट बहुत कम हो पाता है या हो, बहुत कम पहले होता था या बहुत नॉर्मल उसका, जैसे सपोज that एक ये कंप्लीट सेल है और एक ये अनकम्प्लीट सेल है, तो ये अनकम्प्लीट सेल जो है वही आपका क्या है, prokaryotic, ठीक है। जो कंप्लीट सेल है, ट्रू सेल है, वो आपका eukaryotic सेल है। इतना आपको शायद समझ में अच्छे से आया होगा, ठीक है। अब prokaryotic के जो आपके एग्जाम्पल हैं वो अभी हम आपसे डिस्कस करेंगे, वो हमने पहले ही बताया, वायरस है, ठीक है।
ठीक है, सॉरी, जो आपका prokaryotic का एग्जाम्पल है वो है आपका bacteria, अर्ची, है ना, cyanobacteria, these are the example of prokaryotic. अब eukaryotic को देख लेते हैं, ठीक है। eukaryotic जैसे हम आपसे पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जो eukaryotic है वो ग्रीक वर्ड है और यू, यूक मीन्स होता है ट्रू एंड कैरियोट्स मीन्स होता है क्या, सेल और नट्स। नट जानते हो, नट आप समझते होंगे ना, जो एक नट होता है, ठीक है, उसको हम लोग फोड़ते हैं ना, उसको फिर खाया जाता है, जो उसमें वाइट वाइट अंदर निकलता है, ठीक है। तो नट्स होता है उसको हम खाते हैं, वही नट्स से ये लिया गया है, ठीक है। तो इसके जो एग्जाम्पल हैं वो आपके प्लांट्स, एनिमल्स, फंगी और एल्गी है। आप जानते होंगे प्लांट्स और एनिमल सेल्स जो होती हैं वो कंप्लीट सेल्स होती हैं, ठीक है, ट्रू सेल्स होती हैं। तो these are the example of eukaryotic cells, okay. अब ये इसके हम स्ट्रक्चर को देख लेते हैं, स्ट्रक्चर समझते हैं। सो फर्स्टली हम देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ prokaryotic, ठीक है। तो prokaryotic सेल्स को हम देखते हैं सबसे पहले। तो prokaryotic में जो सबसे बाहर जो लेयर होती है वो होती है cell wall, okay. Cell wall क्या होती है, cell wall, okay. Cell wall इसमें प्रेजेंट होती है, है ना। और इसमें क्या प्रेजेंट होता है, फ्लैजिला, फ्लैजिला इसमें प्रेजेंट होती है, ठीक है। फ्लैजिला, ये जो टेल टाइप का स्ट्रक्चर है वो फ्लैजिला है। मीसोस, मीसोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है, प्ली प्रेजेंट होता है, राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो these part are present in the prokaryotic cells, okay. Okay, now we see this figure, this is the structure of eukaryotic cells, okay. Eukaryotic cells को देखते हैं तो eukaryotic सेल्स में क्या क्या प्रेजेंट होता है, सिलिया प्रेजेंट होता है। सिलिया, these are the, इसका जो फंक्शन होता है वो क्या होता है, मूवमेंट, ये मूवमेंट के लिए बेसिकली जाना जाता है। और आपका इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रेजेंट होता है, ठीक है। राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, लाइसोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, सेल वॉल प्रेजेंट होती है, गोल्जी बॉडी प्रेजेंट होती है, ओके, माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होती है, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन, है ना, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस, है ना, फिली, जिसका फंक्शन क्या होता है, अटैचमेंट एंड मूवमेंट, ठीक है। मीसोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो these are, these parts are present in the eukaryotic cells and this cell is complete cell, okay, okay. अब हम देख लेते हैं इन सब के फंक्शन, यानी जो राइबोसोम्स है, देखिए ये जितने भी आपको पार्ट इसमें हमने डिस्कस किए हैं, जैसे सपोज, सपोज that हमने जो prokaryotic का सबसे पहले जो स्ट्रक्चर आपको बताया है, आप पहले इस स्ट्रक्चर को ड्रॉ करेंगे अपने एग्जाम में और जो भी ये आपको इसमें पार्ट दिए गए हैं इन पार्ट को नंबर वन टू ऐसे डालते हुए इन इनके बारे में दो दो लाइनें लिखेंगे। आप ये गूगल भी करके दो दो लाइनें अपने पहले कॉपी में लिख के याद करके तब जाके एग्जाम में लिख सकते हैं, या मैंने इसमें दिया हुआ है आप उसको देख के उसको भी लिख सकते हैं, ठीक है। सेम ही है, थोड़ा बहुत अलग है, जो इसमें ज़्यादा प्रेजेंट है तो वो थोड़ा सा देख लेना और एक बार ही आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे राइबोसोम्स, ठीक है, राइबोसोम्स को देख लीजिए, इसमें क्या होता है, जो राइबोसोम होता है उसका फंक्शन क्या होता है, Decoding the message and the formation of peptide bond, ठीक है, इसका ये फंक्शन है। सेल वॉल का क्या फंक्शन है? Provide structural strength and support and also provide a semi permeability surface for the molecules to pass in the out of the cells. Okay, इसका ये फंक्शन है। फ्लैजिला का क्या फंक्शन है? इनेबल्स मूवमेंट एंड कीमोटैक्सिस, ठीक है, ये फंक्शन है इसका। ऐसे ही सारे फंक्शन इसमें दिए हुए हैं, आप एक बार थोड़ा सा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, और या फिर मैं इसका हो सकेगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक भी डाल दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हो, ठीक है, या स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा वीडियो को रोक के, ठीक है, और इनके फंक्शन आप याद कर लीजिएगा, आप इस तरीके से एग्जाम में लिखेंगे। अब हम देख लेते हैं अपना ये टॉपिक यानी ultrastructureofbacteria. आप मार्फोलॉजी क्लासिफिकेशन को पहले ही कट कर दीजिए क्योंकि ये मैं दूसरे वीडियो में डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो अभी हमको डिस्कस करना है ultrastructureofbacteria. Ultrastructureofbacteria जो होता है थोड़ा सा आपका मैच करता है prokaryotic सेल से, ठीक है। तो देख लीजिए इसमें क्या होता है, आपका जो ये एक तरीके से बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर होता है, अल्ट्रा स्ट्रक्चर होता है, इसमें तीन आपकी मेम्ब्रेन्स प्रेजेंट होती हैं। कौन सी तीन मेम्ब्रेन्स आपकी प्रेजेंट होती हैं? जो आपकी <clears throat> मेम्ब्रेन होती है, जो आपकी सबसे बाहर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती होती है कैप्सूल, ठीक है, सबसे बाहर कैप्सूल प्रेजेंट होता है, स्लाइम लेयर जिसे इसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपकी सेल वॉल प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होती है? सेल वॉल, ओके। फिर साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है और साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन के जस्ट बाद आपका साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है। ये जो पूरा पार्ट है ये बिंदी बिंदी टाइप का रखा है, ठीक है, ये सारा साइटोप्लाज्म है, ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। और ये जो पार्ट है, ठीक है, ये आपका ग्रेमुला ग्लोमेरुलर इंक्लूजन्स है, प्रेजेंट है, और आपका इसमें न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है, प्ली प्रेजेंट होती है, ठीक है। और आपका इसमें क्या प्रेजेंट होता है? माइसोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, फ्लैजिलस प्रेजेंट होती है, ठीक है, फ्लैजिनम, और ऐसे आपके ये सारे पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं। ग्लोमेरुलस इंक्लूजन ये हम आपको बता ही चुके हैं, ठीक है, ये पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इस तरीके से अगर आप टेबल बना देते हैं तो थोड़ा सा एग्जाम में और अच्छा लगता है, ठीक है। इसके फंक्शन ये जितने मैंने उसमें मैंने जैसे बताया ऐसे इसमें भी बता रहा हूँ, जो भी इसके पार्ट हैं इसके बारे में दो दो लाइनें तीन तीन लाइनें आपको इसमें भी लिखना है, ठीक है। लिखोगे ज़्यादा अच्छा लगता है एग्जाम में, थोड़ा सा कॉपी भी आपकी बढ़ जाएगी और देखने में भी अच्छा लगेगा एग्जामिनर को, तो अच्छे मार्क्स दे देगा, ठीक है। अब ये आप देख लेते हो थोड़ा सा इसके बारे में। तो इसके जो इंटरनल और मतलब जो एक तरीके से इंटरनल पार्ट जो प्रेजेंट होते हैं वो आपके कौन कौन से होते हैं? Granular inclusion, cytoplasm, ribosomes, mesosomes, nucleoid, ये आपके इंटरनल यानी अंदर साइड प्रेजेंट होते हैं। और एक्सटर्नल, एक्सटर्नल में क्या प्रेजेंट होता है? Capsule, cell wall, cytoplasmic membrane, है ना, flagellus, these are parts present in externally, okay. तो ये आप अगर ऐसे टेबल बना के लिखोगे थोड़ा सा और अच्छा लगेगा।
ऐसे इसमें भी आपको फंक्शन लिखना है, जैसे इसमें मैंने दिखाया है फंक्शन ऑफ इंक्लूजन, ठीक है। तो इसका क्या होता है, provide hetero, heterologous protein species, है ना, metabolic event, adjust the environment of the cells, ठीक है। These are some function. और इसका एक सबसे अच्छा फंक्शन जो है वो एनर्जी स्टोरेज फंक्शन है, ठीक है। इसके दो दो तीन तीन लाइनें आप लिखो, अच्छा लगेगा थोड़ा सा। फंक्शन ऑफ साइटोप्लाज्म, है ना, तो ये भी थोड़ा सा हम डिस्कस कर चुके हैं। साइटोप्लाज्म का क्या होता है, response for the holding the component of the cell and the protein them from the damage, है ना। Function of ribosome decoding the message, है ना, मैसेज को डिकोड करता है। The formation of peptide bond, peptide bond के uh, का फॉर्मेशन में हेल्पफुल होता है, है ना। Function of mesosomes help in the synthesis of the cell membrane, है ना। Replication of DNA, protein synthesis, they also help in respiration. तो these are the some function of mesosomes. And capsule के जो फंक्शन है, थोड़े से इसके भी इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो इसका क्या है, प्रोटेक्शन, है ना, चूँकि ये बाहर मेम्ब्रेन है तो प्रोटेक्शन तो करेगी। Lytic enzyme supports to the cell structure, है ना। ऑटोफेजिसाइड्स प्रो प्रॉपर्टीज़, परमेबिलिटीज बैरियर। तो ऐसे आपको सारे फंक्शन देख लेने हैं, सेल वॉल के देख लेने हैं, ठीक है, फ्लैजिलस पिली के देख लेने हैं, साइटोप्लाज्मिक के फंक्शन देख लेने, मैंने सारे दे रखे हैं। और इस तरीके से भी आप इसमें देख सकते हो, अगर आप इसमें देख रहे हैं तो इसमें भी आप थोड़ा सा समझ लीजिए, ऐसे ही फंक्शन लिख दीजिएगा। जैसे इसमें आपको दिख रहा है स्ट्रक्चर बना है, फ्लाई, सेल मेम्ब्रेन, राइबोसोम्स, पिली, है ना, और प्लाज्मिड, इस तरीके से जैसे इसमें साइट सेल वॉल, है ना, क्रोमोसोम्स, इस तरीके से इसमें लिखा है और इसके फंक्शन लिखे, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे वैसे आप लिख सकते हैं और अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए और इन वीडियो को शेयर करिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस तरीके की वीडियो देखने तक मेरे चैनल में आइए और देखिए और pharmacy को सरल बनाइए। Thanks for watching this video.